Hello guys, welcome to Ars Study Point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को Discuss करेंगे जो कि आने वाले बीपीएससी मेंस परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन सामान्य अध्ययन पेपर वन में पूछा जा सकता है और ध्यान रखिएगा ये question sixty third BPSC mains exam में General Studies 1 में Section-1 में पूछा जा चुका है। सो गाइज, आप सभी हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए ताकि आपके कोई भी पॉइंट मिस ना हो पाए, क्योंकि बीपीएससी मेंस एक लेखन कला की ही परीक्षा है। तो चलिए प्रश्न देखते हैं। जो 63rd BPSC Mains में General Studies 1 में जो क्वेश्चन पूछा गया था वह है, गांधी जी के सामाजिक एवं सांस्कृतिक विचारों की महत्ता का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन आपसे इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि गांधी जी के शांति और अहिंसा के मूल सिद्धांतों का उल्लेख करते हुए उनके सामाजिक और सांस्कृतिक विचारों का उद्घाटन कीजिए, साथ ही इस दिशा में उनके द्वारा चलाए गए प्रमुख कार्यक्रमों अथवा अभियानों की चर्चा करें। अगर ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो इसका आंसर इस तरह से लिखिएगा कि विश्व शांति और अहिंसा के अग्रदूत भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने आज़ादी की लड़ाई में राजनीतिक आज़ादी के साथ साथ शांति और समन्वय के दृष्टिकोण से संपूर्ण भारत में सामाजिक क्षमता की स्थापना का लक्ष्य भी सामने रखा था। मतलब भारत के राष्ट्रपिता अर्थात महात्मा गांधी, जिन्हें हम बापू भी कहते हैं और राष्ट्रपिता भी कहते हैं, उन्होंने आज़ादी की लड़ाई में राजनीतिक आज़ादी के साथ साथ शांति और समन्वय के दृष्टिकोण से संपूर्ण भारत में सामाजिक क्षमता अर्थात सामाजिक समानता की स्थापना का लक्ष्य भी सामने रखा था। देश की आज़ादी के लिए सत्य और अहिंसा को भी हथियार बनाया जा सकता है, यह बात अगर दुनिया को किसी ने सिखाई अर्थात बताई तो वह है महात्मा गांधी जी। उन्होंने यह बात साबित ही नहीं किया बल्कि दुनिया को मंत्र भी दिया कि सत्य और अहिंसा के दम पर बड़ी से बड़ी और मजबूत सत्ता को भी उखाड़ फेंका जा सकता है। अर्थात गांधी जी ने पूरे विश्व को सिखाया कि हर एक लड़ाई के लिए हिंसा जरूरी नहीं है, सत्य और अहिंसा के दम पर भी बड़ी से बड़ी लड़ाई को जीता जा सकता है। उनका सत्य प्रयास विश्व मानवता के लिए था, जहां किसी जाति वर्ग के प्रति घृणा का स्थान नहीं है, सबों के लिए सत्य, प्रेम और करुणा ही आदर्श है। गांधी जी चाहते थे, उनका लक्ष्य था कि वो हमारे देश में एक ऐसी देश की स्थापना करें जहां किसी भी जाति वर्ग के प्रति घृणा नहीं हो और सबों के लिए सत्य, प्रेम और करुणा ही आदर्श हो। भारत गुलाम क्यों बना? इसके कारणों की खोज करते हुए उन्होंने पाया कि जाति भेद, अस्पृश्यता, सामाजिक अन्याय, महिलाओं का गौण दर्जा, श्रम को नहीं समझना आदि अनेक कारण थे जिनसे हमारा देश और समाज इतना कमजोर बना। गांधी जी ने जब हमारे देश में ये खोज की कि हमारा देश गुलाम क्यों बना, तो उन्होंने पाया कि हमारे देश में जाति भेद बहुत है, अस्पृश्यता, सामाजिक अन्याय मतलब समाज में बहुत ही अन्याय होता है और महिलाओं को नीच दर्जा दिया जाता है और श्रम को नहीं समझा जाता है, जिसके कारण से हमारा देश और समाज इतना कमज़ोर बना। अब देखते हैं गा-, गांधी जी के सामाजिक एवं सांस्कृतिक विचार निम्न है। अस्पृश्यता निवारण अभियान। इंग्लैंड से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक के अपने वह क्रांति सफर में गांधी जी को गोरों के रंग भेद और नस्ल भेदी नीति के दंश को कई मोर्चों पर झेलना पड़ा था। 1915 में भारत वापसी के उपरांत गांधी जी ने अस्पृश्यता निवारण को आज़ादी की लड़ाई के साथ जोड़कर आज़ादी के लिए लड़ने वाले हर व्यक्ति को छुआछूत मिटाने के काम में भी लगाया। उन्होंने जब 1915 में भारत में वापसी की, उसके बाद से वे अस्पृश्यता निवारण को आज़ादी की लड़ाई के साथ जोड़कर आज़ादी के लिए लड़ने वाले हर व्यक्ति को छुआछूत मिटाने के काम में भी लगाया। उन्होंने 1932 में हरिजन सेवक संघ की स्थापना की और गांधी जी ने इन अछूतों को हरिजन का नाम दिया। हरिजन जिनको वे भगवान की संतान मानते थे। गांधी जी द्वारा चलाए गए हरिजन सेवक संघ का कार्य भारत के हर प्रदेश में चलता रहा। विश्व का सबसे बड़ा हिस्सा था इस समाज के बालक बालिकाओं की शिक्षा हेतु छात्रालयों तथा विद्यालयों को चलाने का ध्यान रखिएगा। गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी, जिसमें कि हरिजन बालक और बालिकाओं को बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान दिया गया था। अनेकों नेता जैसे सी राजगोपालचारी, मोरार, मोरारजी देसाई, राजेंद्र प्रसाद तथा जगजीवन राम इत्यादि गांधी जी के अस्पृश्यता निवारण के कार्य के अगुवा बने। अलग-अलग जगह पर जैसे बड़े-बड़े नेता थे जो थे सी, जैसे कि सी राजगोपालचारी, मोरारजी देसाई, राजेंद्र प्रसाद तथा जगजीवन राम इत्यादि, ये सभी अलग-अलग राज्य में अलग-अलग क्षेत्र में गांधी जी के अस्पृश्यता निवारण के कार्य के अगुवा बने। उस जमाने में छुआछूत का भयंकर रूप था, पर गांधी जी की प्रेरणा से हजारों ने इस काम को उठाकर अनेकों विपदाएं झेली, असीम कष्ट भुगते और अपने उद्देश्य में काफी सफलता भी पाई। गांधी जी कहा करते थे कि जिनके पुरखों ने अस्पृश्यता चलाने का पाप किया है, उन्हीं को प्रायश्चित के रूप में अस्पृश्यता निवारण का कार्य करना चाहिए।
वो कहते थे कि जैसे जो भी जिसके घर के भी जो पुरखों थे, उन्होंने अगर किसी के साथ अस्पृश्यता चलाने का पाप किया है तो उन्हीं को प्रायश्चित के रूप में अस्पृश्यता निवारण का कार्य करना चाहिए। इस दर्शन को अंजाम मानते हुए अनेकों उच्चवर्णीय माने जाने वाले व्यक्तियों ने इस कार्य का बीड़ा उठा लिया। गांधी जी ने जिस प्रकार राजनीतिक आज़ादी हासिल करने के लिए एक तरफ अहिंसा और सत्याग्रह की पद्धति अपनाई तो दूसरी तरफ अंग्रेजों के साथ मित्रता बनाए रखते हुए उनकी हुकूमत को भी मिटाया। ठीक उसी तरह अस्पृश्यता निवारण कार्य की सफलता के साथ साथ दोनों समाजों में सौहार्द बनाए रखने का प्रयास भी जारी रखा गांधी जी ने। गांधी जी उस मंदिर में कभी नहीं जाते थे जहां अस्पृश्यों का प्रवेश वर्जित था। उनका मंदिर में प्रवेश कराने के अनेकों कार्यक्रम गांधी जी की प्रेरणा से चलाए गए। गांधी जी चाहते थे कि जो भी हरिजन लोग थे उन लोगों को बराबर की दर्जा समाज में दिया जाए, इसलिए अगर जहाँ पे भी हरिजन लोगों को मंदिर में जाने की इजाज़त नहीं थी वहाँ पे गांधी जी भी नहीं जाते थे। और उन्होंने बहुत प्रवेश की, प्रयास किया कि मंदिर में प्रवेश कराया जा सके हरिजनों को। उन्होंने महिला उत्थान के लिए भी बहुत काम किया। अब देखते हैं गांधी जी द्वारा किए गए महिला उत्थान के प्रयासों को। गांधी जी जो थे वे करुणा और दया के प्रतिमूर्ति थे। वे नारी को अबला कहने के सख्त खिलाफ थे, अर्थात अगर कोई नारी को अबला कहे तो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वे इसके सख्त खिलाफ थे। वे महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले अधिक सुदृढ़ और सहृदय मानते थे और उनकी यह धारणा उनके आचरण, लेखों तथा व्याख्यानों में अनेक बार प्रकट हुई है। इस संदर्भ में महात्मा गांधी का यह उदाहरण जानने योग्य है, उन्हें अबला पुकारना महिलाओं की आंतरिक शक्ति को दुत्कारना है। अर्थात गांधी जी कहा करते थे कि महिलाओं को अबला पुकारना उनकी आंतरिक शक्ति को दुत्कारना है। मई 1919 की एक सूरत में सभा हुई थी जिसमें गांधी जी ने महिलाओं को संबोधित करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में जिस हद तक पुरुष सांसारिक, धार्मिक और राजनीतिक मामलों में भाग लेते हैं, जब तक कि स्त्रियां उस हद तक भाग नहीं लेंगी तब तक हमें भारत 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 भाग्योदय के दर्शन नहीं हो सकेंगे। उन्होंने कहा था कि हिंदुस्तान में जिस हद तक मतलब पुरुष सांसारिक, धार्मिक और राजनीतिक मामलों में भाग लेते हैं, उस हद तक अगर स्त्रियां भाग नहीं लेंगी तब तक भारत का भाग्योदय नहीं हो सकता, मतलब भारत विकास नहीं कर सकता है। स्वाधीनता संघर्ष के इतिहास में सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, सुशील न, सुशीला नैयर, विजय लक्ष्मी पंडित, अरुणा आसफ अली जैसी कई अन्य महिला महिला नेताओं ने कांग्रेस को सशक्त बनाने में योगदान दिया।
उन्हीं से प्रेरणा लेकर सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, सुशीला नैयर, विजय लक्ष्मी पंडित, अरुणा आसफ अली ने कांग्रेस को सशक्त बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया। इसके अलावा बहुत से महिलाओं ने महात्मा गांधी की प्रेरणा से सामाजिक उत्थान तथा अन्य रचनात्मक कार्यों को अपनाया। गांधी जी का कहना था कि सत्याग्रह ने महिलाओं को घर के चार दीवारी से बाहर निकालकर समाज एवं देश की सेवा करने का मौका दिया है। वैसा इतने कम समय में और किसी भी उपाय से नहीं हो सकता था। गांधी जी सत्याग्रह को बहुत सही मानते थे। उनका कहना था कि सत्याग्रह की वजह से ही महिलाओं को घर के चार दीवारी से बाहर निकलकर समाज एवं देश की सेवा करने का मौका मिला है। उनका कहना था कि इसके अलावा इससे अच्छा कोई भी उपाय नहीं हो सकता था। उल्लेखनीय बात यह है कि नारी मुक्ति का शोर मचाने के बजाय उन्होंने महिलाओं को एकदम सहज ढंग से स्वतंत्रता आंदोलन का अभिन्न अंग बनाया। उन्होंने स्वच्छता के लिए भी बहुत से काम किए थे, उस पर एक बार नज़र डाल देते हैं। स्वच्छता और भंगी मुक्ति अभियान। गांधी जी का मानना था कि साफ सफाई ईश्वर भक्ति के बराबर है और इसलिए उन्होंने लोगों को स्वच्छता बनाए रखने संबंधी शिक्षा दी थी। उन्होंने स्वच्छता को लेकर कई अभियान चलाए। वे लगातार जनता को साफ सफाई के बारे में आवश्यक बातों को बताते रहे। उनका कहना था कि स्वच्छता किसी एक के तबके का कार्य नहीं, मतलब स्वच्छता किसी एक के एक का कार्य नहीं है, बल्कि यह सभी का कार्य है। साफ सफाई में सबके बराबर हिस्सेदारी के वकालत करते थे। इसलिए भंगी मुक्ति कार्यक्रम को गांधी जी बहुत अधिक महत्व देते थे। सफाई कर्मचारियों के बच्चों की पढ़ाई, उन्हें वैकल्पिक रोजगार उपलब्ध कराना आदि कार्य हरिजन सेवक संघ द्वारा चलाए गए कार्यों में विशेष स्थान रखते थे। इसी कार्य के लिए जीवन समर्पित करने वाले गुजरात हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष श्री ईश्वर भाई पटेल पद्मश्री से विभूषित किए गए। उन्होंने जो श्री ईश्वर भाई पटेल थे वे हर, गुजरात हरिजन सेवक सेवक संघ के अध्यक्ष थे। उन्होंने स्वच्छता के लिए बहुत से कार्य किए थे जिनके लिए उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। गांधी जी ने कहा था कि अगर मुझे दोबारा जन्म लेना पड़े तो मैं चाहूँगा कि किसी सफाई कर्मचारी के घर जन्म लूँ। गांधी जी का सपना था कि अगर वे अगर दोबारा जन्म लेंगे तो वो किसी सफाई कर्मचारी के घर ही जन्म लेंगे। गांधी जी का एक और सपना था कि कभी साफ सफाई कर्मचारी परिवार की कोई लड़की भारत के राष्ट्रपति पद को विभूषित करे। गांधी जी चाहते थे कि कोई साफ सफाई कर्मचारी परिवार की कोई लड़की भारत के राष्ट्रपति पद पर बैठे। उनके स्वच्छ भारत के सपनों को साकार करने के उद्देश्य से हाल के दशकों में भारत सरकार ने उनके सम्मान में स्वच्छ भारत अभियान और सत्याग्रह से स्वच्छाग्रह जैसे सराहनीय कार्यक्रम को चलाया है।
अब देखते हैं गांधी जी द्वारा किए गए ग्राम उदय के प्रयासों के ग्राम उदय अभियान। गांधी जी का कहना था कि भारत गांवों का देश है और इसकी आत्मा गांवों में बसती है। ध्यान रखिएगा, गांधी जी कहते थे हमेशा कि भारत गांवों का देश है और इसकी आत्मा गांवों में ही बसती है। उनका मानना था कि गांव के विकास के बिना भारत की समृद्धि के बाद समृद्धि की बात करना सिर्फ कोरी कल्पना होगी। उनका मानना था कि अगर भारत की विकास करनी है तो पहले गांवों की विकास करनी होगी, उसके बाद ही भारत देश की विकास हो सकती है। उनका मानना था कि हमारा ब्राह्मण समाज भारतीय मूल्यों एवं परंपराओं का वाहक है। भारतीय किसान नर में नारायण का रूप है। गांधी जी कहते थे जो हमारे देश के किसान हैं वे नारायण का रूप है और वही भारत का सच्चा संत है, क्योंकि वह करोड़ों जिंदगियों का पालनहार है। गांधी जी किसानों को बहुत इज्जत देते थे और उनका बहुत सम्मान करते थे, इसलिए उन्होंने वे कहा करते थे कि भारत का सच्चा संत किसान है, क्योंकि वह करोड़ों जिंदगियों को पालता है। गांधी जी, अब देखते हैं गांधी जी के धार्मिक दृष्टिकोण। गांधी जी अक्सर कहा करते थे कि मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है। सत्य मेरा भगवान है और अहिंसा उसे स्वीकार करने का साधन। गांधी जी सत्य को ही भगवान मानते थे और अब गांधी जी अपने धर्म सत्य और अहिंसा को ही मानते थे। गांधी जी के अनुसार धार्मिक वह है जो दूसरों के दर्द को समझता है। उन्होंने धार्मिक मतभेदों व धार्मिक कट्टरपंथ के विरुद्ध भी संघर्ष किया और स्पष्ट किया कि राज्य को धर्म के विषय में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। गांधी जी ने विद्यालयों में धर्म की शिक्षा का भी बहिष्कार किया। उन्होंने धर्मनिरपेक्षवाद के सिद्धांत को सामाजिक न्याय और समानता के साथ जोड़ा। सत्य, सेवा और सर्वोदय ही उनका जीवन दर्शन था। ध्यान रखिएगा, गांधी जी ने विद्यालय में धर्म शिक्षा का बहिष्कार किया क्योंकि उनको लगता था कि जहाँ पे भी धार्मिक बात होगी वहाँ पे एक जुट होकर धार्मिक लोग हिंसा कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने विद्यालयों में धर्म की शिक्षा का बहिष्कार किया। उन्होंने धर्मनिरपेक्षवाद के सिद्धांत को सामाजिक न्याय और समानता के साथ जोड़ा और सत्य, सेवा और सर्वोदय ही उनका जीवन दर्शन था। अब देखते हैं गांधी जी द्वारा किए गए शिक्षा के क्षेत्र में प्रयासों को। शिक्षा द्वारा चरित्र निर्माण। गांधी जी के अनुसार शिक्षा द्वारा बालक का विकास इस प्रकार किया जाना चाहिए कि वह स्वयं को पहचान सके, वह स्वयं के माध्यम से सत्य का साक्षात्कार करने में सफल हो। गांधी जी के अकॉर्डिंग शिक्षा वह था कि अगर किस कोई बालक अपने स्वयं को पहचान सकता है और उसके माध्यम से सत्य को समझ सकता है और पहचान सकता है तो उसी को साक्षात्कार बोलते हैं। वे शिक्षा को चारित्रिक विकास का आधार मानते थे। उन्होंने शिक्षा में महत्वपूर्ण परिवर्तन लाने पर बल दिया था। उनके अनुसार शिक्षा का उद्देश्य स्वावलंबन या आत्मनिर्भरता है। नैतिकता, भ्रातृत्व, सह अस्तित्व और चारित्रिक उच्चता उनके धर्म के मूल आधार थे। गांधी जी के धर्म के मूल आधार नैतिकता, भ्रातृत्व मतलब भाईचारा, सह अस्तित्व व चारित्रिक उच्चता उनके धर्म के मूल आधार थे। गांधी जी एक प्रमुख राजनीतिक, दार्शनिक, सांस्कृतिक एवं समाज सुधारक होने के साथ साथ एक महान शिक्षा शास्त्री भी थे। अब देखते हैं निष्कर्ष में गांधी जी का मुख्य उद्देश्य था एक ऐसे साम्राज्य की स्थापना जहां सर्वोदय समाज का कल्याण होगा और धन का नहीं, स्नेह और सहयोग की भावनाएं होंगी, घृणा एवं पृथकता की नहीं, शोषण के स्थान पर परहित एवं संचय की प्रवृत्ति के स्थान पर त्याग की प्रवृत्ति होगी। गांधी जी का मुख्य उद्देश्य था एक ऐसे साम्राज्य की अर्थात एक ऐसे समाज की स्थापना जहां सर्वोदय समाज का कल्याण होगा, मतलब सब सबका एक साथ कल्याण होगा, वहाँ पे धन का कोई महत्व नहीं रहेगा, स्नेह और सहयोग की भावनाएं रहेंगी और घृणा और पृथकता मतलब अलग नहीं होगा। शोषण के स्थान पर परहित एवं संचय की प्रवृत्ति के स्थान पर त्याग की प्रवृत्ति होगी। इससे साफ पता चलता है कि गांधी जी एक प्रमुख राजनीतिक, दार्शनिक, सांस्कृतिक एवं सामाजिक सुधारक होने के साथ साथ मानवता के सच्चे पुजारी थे। लेकिन वर्तमान में कई मोर्चों पर सुधार के बावजूद आज़ादी के आठवें दशक में भी समाज में जाति भेद, शोषण, घृणा और राजनीतिक स्वार्थ सिद्धि जैसे अनेक कुधारणाओं के कारण अक्सर हिंसा के सहारे मानवता का हनन हो रहा है। Thank you दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न अच्छी लगी होगी और ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा तो आई बटन दोनों पर दिया गया है, आप जरूर देखें। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।